बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ Peplum Kurti. ये शॉर्ट फ्रॉक की तरह ये कुर्ती होती है जो कि लहंगे के ऊपर पहनी जाती है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है। मैंने लहंगे की वीडियो अपलोड की है अपने चैनल पे, आप ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो आज हम उसी लहंगे के ऊपर की कुर्ती बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने Net का फैब्रिक लिया है सेम मैच करके, और ये मैंने अढ़ाई मीटर के करीब लिया है। और इसमें हम सैटिन का कपड़ा यूज़ करेंगे जो मैंने लहंगे में यूज़ किया था। तो लाइनिंग के लिए हम यहाँ पे दो मीटर कपड़ा यूज़ करेंगे। देखिए इस तरह से हम इसमें लाइनिंग लगाएंगे और साथ में हम ज़िप भी लगाएंगे। तो सबसे पहले हम कुर्ती की कटिंग सीख लेते हैं नेट के ऊपर। तो ये नेट मैंने जो ली है वो 2.5 मीटर है। तो हमें इसके अंदर जो है हमारी कुर्ती को एडजस्ट करना है, यानी हमें इसके अंदर स्लीव्स भी बनानी है। हमारी कुर्ती का ऊपर वाला पार्ट रहेगा, प्लस हम नीचे का इसका जो घेरा रहेगा वो हम सर्कल में कट करेंगे। यहाँ पे हम हाई लो वाला पैटर्न कट करने वाले हैं। सिंपल अगर सर्कल होगा तो वो इजी हो जाएगा, लेकिन जो हाई हाई लो वाला होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, तो इसे आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मैंने फैब्रिक को देखिए फोर फोल्ड करके रखा है। हमें जो है हमारी कुर्ती का जो बॉडी वाला हिस्सा रहता है, यानी ऊपर का पार्ट जो है वो मेजर करके पहले साइड में निकाल देना है। यानी हम यहाँ पे हमारा जो चेस्ट होगा उसका हम फोर्थ पार्ट लेंगे, प्लस हमें यहाँ पे Silai के लिए एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। और हम क्योंकि इसके अंदर जिप लगाने वाले हैं तो इसके लिए हम एक इंच और एक्स्ट्रा करेंगे। देखिए इस तरह से आपको कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा ही रखना होगा। तो कुर्ती में जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा लगता है वो हम यहाँ पे साइड में कर लेंगे, क्योंकि हम इसके अंदर ज़िप लगाएंगे तो ज़िप की वजह से यहाँ पे कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा लग जाता है, यानी हाफ हाफ इंच जो है वो लग जाएगा, तो एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। तो यहाँ पे हम हमारी कुर्ती के हिसाब से कपड़ा मेजर करने के बाद में कटिंग करके अलग कर लेंगे। हम इस कुर्ती में फ्रंट और बैक पार्ट जो है वो अलग-अलग कट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसके हिसाब से कपड़े को मेजर किया है, उसके बाद में इसे हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। और जब आप इस तरह का महंगा वाला फैब्रिक ले तो आप बहुत ध्यान से आप फैब्रिक को जो है यूज़ करें, ज़रा भी इसमें कपड़ा जो है आपका वेस्ट नहीं होने पाए। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे अलग कर दिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें जो हमारी जो बॉडी की लंबाई है उसके हिसाब से इस नेट को निकालना होगा। यहाँ पे थोड़ी सी नेट जो है वो एक्स्ट्रा है, जो कि प्लेन है, वो भी हमें कट करके अलग करनी है। तो हम यहाँ पे पहले हमारी बॉडी की लंबाई के हिसाब से एक हिस्सा यहाँ पे अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक पार्ट इसका अलग कर दिया है, इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो सेम इसी तरह से हम दूसरे पार्ट को भी फोल्ड करेंगे। देखिए आपको इस तरह से इसमें रखना है, इसे लंबाई में हम इस तरह से फोल्ड करके रखेंगे। और दूसरी वाली पीस जो है हमारी वो हम थोड़ा सा हाफ इंच एक्स्ट्रा छोड़ते हुए पीछे की तरफ रखेंगे, यानी हमने नीचे वाले पार्ट को हाफ इंच एक्स्ट्रा आगे की तरफ कर दिया है। जो नीचे वाला हमारा पार्ट है वो हमारा बैक साइड हो जाएगा, जहाँ पे हम जिप अटैच करेंगे। इसलिए हमने देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा हाफ इंच छोड़ के उसके बाद में फ्रंट वाला हिस्सा उसके ऊपर रखा है। और जो ये नेट वाला हिस्सा है ये भी एक्स्ट्रा है, वो हम कट करके निकाल देते हैं। हमारी जो बॉडी की लंबाई है वो 15 है, लेकिन हमने एक इंच एक्स्ट्रा इसमें 16 ले लिया है। पहले हम यहाँ पे नेक के लिए मार्क करेंगे 3 इंच, उसके बाद में टोटल हमारा जो ये शोल्डर है ये 7 इंच हो जाएगा। यहाँ पर भी हम 7 इंच पे मार्क करेंगे। हम एक बॉक्स बना देंगे यहाँ पे, देखिए इस तरह से।
इसके बाद हम यहाँ से यहाँ तक हमारी जो चेस्ट की गोलाई है उसका चौथा पार्ट करेंगे और वो यहाँ पे मार्क कर देंगे, यानी मैंने यहाँ पे पौने नौ इंच पे मार्क किया है और एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे Silai के लिए। उसके बाद यहाँ पे गोलाई से निशान लगा देते हैं आर्म होल का। उसके बाद में आपको जो है आपकी कमर की गोलाई के हिसाब से निशान लगाना है। तो जो भी आपकी कमर की गोलाई उसका चौथा हिस्सा लीजिए, उसमें आपको यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करना है क्योंकि हम यहाँ पे टक्स डालने वाले हैं, और प्लस एक इंच आपको एक्स्ट्रा और लेना है Silai के लिए, यानी टोटल आपको दो इंच एक्स्ट्रा यहाँ पे रखना होगा। जितना भी आपकी कमर की गोलाई है उसका चौथा हिस्सा करने के बाद दो इंच ऐड करना है। उसके बाद में हम इस लाइन को इस तरह मिला देंगे और Silai के लिए जो हमने एक्स्ट्रा लिया है उससे यहाँ से मिला देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे गले की चौड़ाई निशान लगा देते हैं तीन इंच और हाफ इंच देखिए आपको छोड़ देना है, वहाँ से बिल्कुल नापना नहीं है। यहाँ पे हाफ इंच हम डाउन करेंगे शोल्डर। उसके बाद नीचे से हम एक इंच यहाँ पे मार्क करके क्रॉस में निशान लगाएंगे कमर पे। अगर हम इसी तरह से कोना रखेंगे तो फ्रॉक जब हम फिट करेंगे इसकी गोलाई तो अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए हम वहाँ पे शेप दे देते हैं कमर के पास। तो बिल्कुल हम उसी तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद में हमें लाइनिंग कट करना है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे फोर फोल्ड में कपड़े को रख दिया है और हमने जो नेट कटिंग की थी वो इसके ऊपर हम रखेंगे। और जो हमारे बैक पार्ट वाली नेट है वही आपको रख के कट करना है। अगर आप फ्रंट वाली रख के कट करेंगे तो आपकी जो ये लाइनिंग वाला कपड़ा है वो छोटा पड़ जाएगा। उसके बाद देखिए हम इसे यहाँ से अलग कर लेते हैं। तो दोनों पार्ट को आपको अलग कर लेना है। बैक वाला हम साइड में रख देंगे इस तरह से। उसके बाद जो फ्रंट वाला पार्ट है उसे हम खोलेंगे और इसे अब हमें सही से कट करना है, क्योंकि बैक वाले पार्ट में हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा आगे की तरफ करके उसके बाद कटिंग की थी। तो इसे हम यहाँ से बराबर करते हुए कट कर लेंगे। अगर आपको इसके अंदर ज़िप नहीं लगानी है तो आप डायरेक्ट जो है जो भी आपका मेजरमेंट है उसके हिसाब से निशान लगा के कट कर सकते हैं सेम नाप का। इसके बाद जो बची हुई नेट है इसमें से हम इसका घेरा कट करेंगे। हम यहाँ पे हाई लो बनाने वाले हैं, तो इसकी कटिंग आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, थोड़ा मैं अलग तरीके से आज आपको सिखाऊंगी। तो मैंने फैब्रिक को देखिए इस तरह से फोर फोल्ड में रख लिया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इस तरह से इसे फोल्ड करना है। और मैंने जो है यहाँ पे इसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा रखी है। हमें यहाँ पे फ्रंट में थोड़ा सा छोटा हिस्सा चाहिए और जो बैक वाला हमारा हिस्सा थोड़ा सा लंबा रहेगा। तो मेरी जो ये फैब्रिक है यहाँ पे ट्वेंटी इंच जो है वो लंबाई में है और एटीन इंच जो है वो चौड़ाई में है। आपको जो भी इसकी लंबाई लेनी है वो आपके जो बॉडी पार्ट है जो हमने यहाँ ऊपर रखा यानी फिफ्टीन इंच हमारा ऊपर का हिस्सा रहेगा, उसके बाद में जो भी हमारी लंबाई रहेगी वो हम हमारे इस फ्रॉक में लेंगे। तो आपको इसके अंदर ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने जो फैब्रिक रखा है देखिए इस तरह से आपको सिर्फ हल्का सा यहाँ पे शेप दे देना है, क्योंकि हम यहाँ पे टोटल सर्कल नहीं बना रहे हैं, हमें यहाँ पे हाई लो करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टार्ट किया एटीन इंच से और फिर यहाँ करते करते ट्वेंटी वन इंच तक मेरा फैब्रिक हो गया है। तो देखिए इस तरह से जैसे मैंने मेजर टेप रखा है बिल्कुल इसी तरह से मैंने यहाँ पे मार्क किया है और इसकी कटिंग भी हम इसी तरह से कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसकी कटिंग कर ली है।
अब लाइनिंग हमें कट करना है तो लाइनिंग के लिए भी हम यहाँ पे फोर फोल्ड में फैब्रिक को बिछा देंगे बिल्कुल इस तरह से। इसके बाद जो हमने नेट कट किया था वो हम इसके ऊपर रखेंगे। हमें जो है लाइनिंग वाला कपड़ा एक इंच से छोटा रखना है, तो हम जो है इस तरह से कट करेंगे, यानी नेट को मैंने एक इंच ऊपर और यहाँ साइड में निकाल दिया है ताकि हमारा जो ये लाइनिंग वाला कपड़ा है वो एक इंच छोटा कट हो। तो देखिए इस तरह से एक इंच मैंने बाहर की तरफ रख दिया दोनों तरफ से। उसके बाद में इस गोलाई से हम यहाँ पे निशान लगा के इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे मार्क किया है। तो सेम इसी तरह से हम इसकी कटिंग भी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब ये जो नेट वाला फैब्रिक है इसे हम इस तरह से खोल लेते हैं। इसमें हमें हाई लो बनाना है। तो ये देखिए जो मैं तरीका आपको बता रही हूँ बहुत ही आसान है। इसमें सबसे पहले आपको इस फैब्रिक का जो है सेंटर लेना होता है। तो जो भी इसका सेंटर यहाँ पे हम मार्क कर देंगे और यहीं से पकड़ते हुए हमें जो है हमारे फैब्रिक को देखिए रखना है ऐसे करके। तो आपको जितना भी यहाँ पे हाई और लो करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये हिस्सा जो रहेगा ऊपर वाला हमारा सामने वाला हिस्सा देखिए इस तरह से रहेगा। यहाँ नीचे से मैंने छः इंच पे गैप दिया है। तो और जो ये ऊपर वाला हिस्सा है यहाँ पे हमें मार्किंग करनी होगी, यानी हमारी जो कमर की गोलाई है इसका चौथा हिस्सा हम यहाँ पे ले लेंगे। तो जितना भी आपकी कमर की गोलाई है वो आपको लेनी है। यहाँ पे क्रॉस करके हमें रखना है। सेवन पॉइंट फाइव इंच पे मैं यहाँ पे मार्क करूँगी। तो Silai को जो भी हिस्सा रहेगा वो छोड़ते हुए आपको यहाँ पे मार्क करना है। और यहाँ पे जो है हमारा ये फैब्रिक बिल्कुल गोलाई में कट होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने पाँच पाँच इंच का गैप लेते हुए इसे इस तरह से सर्कल शेप दिया है। तो इसे हम इस तरह से मार्क कर लेंगे। इसके बाद में आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ छोड़ना है स्टिच करने के लिए। तो हाफ इंच छोड़ के उसके बाद में हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो ये हिस्सा आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं कट करना है, वरना आपको जो है और गैदर्स डालनी पड़ेगी। तो ये हिस्सा हमने यहाँ पे कटिंग कर लिया है। अब हमें जो है लाइनिंग में भी इस तरह से कट करना होगा। तो सेम हम उसी तरह से लाइनिंग को भी रखेंगे और हमारा जो नेट वाला फैब्रिक है वो हम इसके ऊपर जो है रखेंगे। देखिए इस तरह से आपको रखना है। इसे हम बराबर कर देते हैं। सेम होना चाहिए कपड़ा ऊपर नीचे से। बिल्कुल Professional तरीके से मैं आज आपको Peplum Kurti की कटिंग बता रही हूँ। तो देखिए इस तरह से आपको जो नीचे वाला इसका पार्ट है वो कट करना है। तो लाइनिंग को और जो नेट है उसको आपको बिल्कुल सही से रखना है, कुछ ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। उसके बाद बराबर करके हम यहाँ पे मार्क करेंगे और इस हिस्से की हमें कटिंग कर लेनी है। ये जो हमारा कमर वाला हिस्सा है ये बिल्कुल आपको सही मेजर करके, यानी जो ऊपर वाला हिस्सा है आपका पेटी वाला हिस्सा जो रहेगा बॉडी का, वो Silai करने के बाद में जो गोलाई रहेगी उतना ही यहाँ पे आपको लेना है। तो इसे देखिए मैंने खोल दिया है। अब जो है ये इस तरह से देखिए दिखाई देगा। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है बनने के बाद में। जब हम इसके ऊपर जो हमारी कुर्ती का ऊपर वाला पार्ट रहता है वो हम जॉइंट करेंगे और इसी के अंदर जो है हमें लाइनिंग डालनी होगी। तो इसमें लाइनिंग लगाना बहुत ही आसान है। इसमें दो तरह से लाइनिंग लगाई जाती है। एक तो आप डायरेक्ट अंदर से लगा के Silai करके इसे पलट सकते हैं, जिससे ये थोड़ा सा मोटा हिस्सा दिखाई देता है। लेकिन मैं यहाँ पे लाइनिंग और ऊपर वाले नेट को अलग-अलग रखूँगी, यानी इसे देखिए आपको इस तरह से करना है। तो हम क्या करेंगे, लाइनिंग को हम इसके अंदर डाल देंगे सीधा। उसके बाद में जो कमर वाला हिस्सा रहेगा यहाँ से हम Silai लगा के इसे अटैच करेंगे और नीचे वाले पार्ट को हम अलग-अलग Silai करेंगे।
देखिए इस तरह से आपको इसमें Silai लगानी होगी। अब यहाँ पे ये जो हमारा ऊपर वाला पार्ट है, यहाँ पे हमें लाइनिंग को अटैच करना है। एक सादी Silai हम लगा देंगे। उसके बाद बीच में हमें यहाँ पे जिप लगानी है, फिर हमें नेक इसके अंदर बनाना है। तो इसे हम पहले साइड में रख देते हैं। और ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है, इसमें भी हमें जो है पहले जॉइंट करना होगा नेट को जो है लाइनिंग के साथ में। उसके बाद में हम इसमें नेक बना देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे टक्स डालेंगे दोनों तरफ। तो इस हिस्से को भी हम साइड में रख देते हैं। अब हमारी स्लीव्स रह जाती है, तो जो ये बचा हुआ कपड़ा है इसी के अंदर से हमें जो है स्लीव्स निकालनी है। तो यहाँ पे जो है मुझे लॉन्ग स्लीव्स नहीं बनानी है, मुझे थोड़ी सी फ्रिल आगे लगानी है, लेकिन कपड़ा जो है इतना ही है तो इसमें हमें एडजस्ट करना है। तो ये थोड़ा सा चौड़ा है इस तरफ का, तो यहाँ पे हम आर्म होल वाला हिस्सा ले लेते हैं और लंबाई हम यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। उसके बाद में जो भी आगे का हिस्सा रहेगा वो हम फ्रिल बना देंगे। यहाँ पे आगे जितना भी कपड़ा हमें मिलता है, तो यहाँ से हम हाफ इंच एक्स्ट्रा रख देंगे Silai के लिए और लंबाई में हम यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव इंच लेंगे और चौड़ाई हम यहाँ पे तीन इंच छोड़ के यहाँ से गोलाई इस तरह दे देंगे आर्म होल की। उसके बाद में यहाँ पे लेंथ ले लेते हैं स्लीव्स की। तो यहाँ पे मैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर रही हूँ। यहाँ पे हम स्लीव्स की गोलाई दे देंगे फोर पॉइंट फाइव इंच पे और एक इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है Silai के लिए। यहाँ पे हम शेप दे देंगे। तो स्लीव्स की मैंने यहाँ पे मार्किंग कर दी, इसकी हम कटिंग कर देंगे इस तरह से। तो हमारी स्लीव्स देखिए कट चुकी है। उसके बाद में जो आगे वाला हिस्सा जो बचा था इसके अंदर से हमें फ्रिल निकालनी है। तो यहाँ पे एक एक जो है बड़ी सर्कल में फ्रिल हमारे पास नहीं बचेगी, तो जो भी कपड़ा है उसके अंदर हमें एडजस्ट करना है। तो हमारी स्लीव्स की जो भी गोलाई है वहाँ पे हम Silai वाला हिस्सा छोड़ के यहाँ पे रख देंगे। उसके बाद में हमें जो है यहाँ पे मेजर करते हुए इसे गोल घुमाते जाना है। फैब्रिक के हिसाब से हम यहाँ पे इसकी गोलाई दे रहे हैं। तो सात इंच यहाँ पे देखिए है, तो इस हिसाब से मैं यहाँ पे गोलाई दे रही हूँ। तो जैसे मैंने गोलाई दिया है इसे हम कट कर देंगे। तो देखिए ये एक जो है सर्कल में कट होगा इसके अंदर। तो Silai के हिसाब से हाफ इंच आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा छोड़ते हुए कट करना है। इसके बाद में हम इसे सेपरेट कर लेंगे क्योंकि हमारे पास फैब्रिक इतना ही था, तो हम इसे हाफ हाफ करके दोनों स्लीव्स में एडजस्ट करेंगे। अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो आपको कपड़े को जो है वो एट लेयर्स में रखना होगा, तो इस तरह की आपकी दो फ्रिल बनेगी। तो यहाँ से जो है हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे अलग कर दिया है इस तरह से। तो जब मैं इसकी stitching करूँगी तो आप ध्यान से देखिएगा कि मैं इसे किस तरह से लगाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको इस तरह रखना है और इसकी जो है टोटल लेंथ हमारे पास सिक्सटीन इंच हो जाएगी बनने के बाद में। और यहाँ पे मैंने देखिए ये जो हमारा घेरा वाला हिस्सा है यहाँ पे लाइनिंग मैंने अटैच की है कमर में, और यहाँ पे मुझे थोड़ी सी लाइनिंग बाहर लगी तो मैंने हल्की सी कट की है। अब यहाँ पे हम डबल फोल्ड करके Silai लगा देंगे किनारे पर से। सेम इसी तरह से हम यहाँ जो है नेट पे भी Silai लगाएंगे। अगर आप पिको कराना चाहें तो करा सकते हैं। और ये सर्कल में हम Silai लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारी जो ऊपर वाला हिस्सा था कुर्ती का, उसमें हम यहाँ पे नेट अटैच कर रहे हैं। तो पहले हम सिंपल इस तरह Silai लगा के बड़ी Silai लगाएंगे हम, और सारी नेट को जो है हम इसके ऊपर अटैच कर देंगे अच्छी तरह से। तो मैंने बैक वाले पार्ट को देखिए दो हिस्से में डिवाइड किया है, इसे हम इस तरह से अटैच कर देंगे। तो उसके बाद में हम स्लीव्स को रेडी करेंगे। तो स्लीव्स में हमने जो ये फ्रिल तैयार की थी वो हम इसके अंदर लगाएंगे। तो बस आपको इस तरह सीधा रखना है। उसके बाद पलटने के बाद में हम एक सिंपल Silai इसके ऊपर लगा देंगे इसे अटैच करने के लिए।
वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। मैंने बहुत ही अलग तरीके से इस कुर्ती को कटिंग करना और stitching करना सिखाया है। तो इस फ्रिल को देखिए मैंने यहाँ पे इसे अटैच कर दिया है। अब हमें इसमें डबल Silai करनी है तो वो हम पलटने के बाद करेंगे, यानी ये जो हिस्सा Silai वाला था उसे हम पीछे की तरफ करेंगे ताकि जो Silai वाला हिस्सा है वो आगे की तरफ ना दिखाई दे। इसे पलट के हम बिल्कुल किनारे पर से एक Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने Silai लगा दी है। अब जो इसकी किनारे वाला हिस्सा है यहाँ पे हम डबल Silai करेंगे। इसे मैंने देखिए दो बार फोल्ड किया है। पहले मैं एक बार सिंपल इस तरह से फोल्ड करके Silai लगा रही हूँ, फिर दोबारा हम इसे पलटेंगे क्योंकि इसके अंदर जो है वो टिकली का काम किया हुआ है, तो डबल अगर फोल्ड करेंगे तो एक साथ में अच्छी तरह से फोल्ड नहीं होता है, इसलिए मैंने डबल Silai करके इसे तैयार किया है। तो सेम देखिए मैंने इसी तरह से अपनी दोनों स्लीव्स को रेडी कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसे हम जो है हमारे जो ऊपर वाली कुर्ती है उसमें अटैच करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जो है ज़िप लगा लेते हैं। तो इसे ज़िप किस तरह से लगाना है हर किसी को नहीं आता है, तो इसमें जो है मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको ज़िप लगाना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले हम जो है इसके अंदर नेक की मार्किंग कर लेते हैं। चौड़ाई में हम यहाँ पे जो है 3.5 इंच करेंगे। ये 3 इंच ही रहता है, लेकिन हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा बाहर की तरफ रखा है Silai के लिए। उसके बाद लंबाई मैंने यहाँ पे 2.5 इंच रखी है और इसी के साथ ही मैंने डबल करके लाइनिंग का फैब्रिक भी रख दिया है ताकि हमारे जो गले में लगाने वाली पट्टी है वो साथ में कट हो जाए। इसके बाद में आपको 1 इंच की दूरी पे इस तरह से कट करना है, तो साथ में हमारी जो ये गले की पट्टी है वो भी कट जाएगी। इसके बाद में मैंने यहाँ पे 2 स्ट्रिप कट किया है। 2 इंच चौड़ी मैंने यहाँ पे पट्टी को ली है और लंबाई मैंने यहाँ पे हमारी जो कुर्ती है उसके ऊपर वाले पार्ट के हिसाब से लिया है। तो इसको आपको बस इस तरह से लगाना है। लगाने के बाद में हम इसे पलट देंगे। सेम इसी तरह हम दूसरे हिस्से में भी पट्टी को इस तरह से लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हम हाफ इंच की दूरी पे इसे जो है Silai लगा देंगे। देखिए इस तरह से पट्टी अगर अटैच करके हम ज़िप लगाते हैं तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ ज़िप इसके अंदर लग जाती है। उसके बाद हम यहाँ पे फ्रंट वाला नेक कटिंग करेंगे। तो 3 इंच मैंने चौड़ाई में ली है और लंबाई मैंने 5.5 इंच रखा है। उसके बाद में हम इसे यहाँ पे शेप दे देंगे। तो सिंपल मैं यहाँ पे राउंड नेक बना रही हूँ, इसकी कटिंग हम कर लेते हैं। और इसके नीचे मैंने पेपर पेस्टिंग रखी है। 1 इंच की दूरी पे हम इस तरह से कट कर लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे टक्स का निशान देंगे, तो ऊपर से हम 11 इंच पे मार्क करेंगे। उसके बाद चौड़ाई हम यहाँ पे 3.5 इंच लेंगे और यहाँ से भी हमें उतनी ही चौड़ाई लेनी है। फिर हम इसे सीधा मिला देंगे। उसके बाद में हमें हाफ इंच की दूरी पे इस तरह से जो है निशान लगाना है टक्स के लिए। सेम इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी निशान लगा देंगे। तो यहाँ पर भी हम 3.5 इंच पे निशान लगाएंगे। इसे इस तरह लंबाई में निशान लगाते हुए हाफ इंच हमें यहाँ पे गैप रखना है। तो इस तरह से हम निशान लगाएंगे। इसी तरह हमें जो है इसमें Silai लगानी होगी। तो उसके बाद में हम जो है इसके अंदर स्लीव्स को अटैच करेंगे और यहाँ पे हमने जो है फ्रंट वाले हिस्से में इस तरह से हाफ इंच अंदर की तरफ करके कट कर देना है। आर्म होल हमने यहाँ पे शेप दे दिया है और उसके बाद में यहाँ पे जो है हम कट लगा देते हैं ताकि जब हम Silai करें तो हमें आसानी हो जाए टक्स देने के लिए। तो बिल्कुल आपको यहाँ से डबल Silai करनी है और नेक यहाँ आपको तैयार करके रख लेना है। तो पहले हम यहाँ पे बैक में भी निशान लगा देते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको जो है 4 इंच पे निशान लगाना है। हाफ इंच हमारा जो है एक्स्ट्रा है साइड में कपड़ा। सेम इसी तरह से आपको दूसरे वाले हिस्से में भी निशान लगा देना है।
तो हमने देखिए यहाँ पे स्ट्रिप को जॉइंट कर दिया है और स्ट्रिप को हमने पहले से ही हाफ यहाँ पे फोल्ड कर लिया साइड से। उसके बाद में हम ज़िप को लगाएंगे। तो ज़िप लगाने के लिए आपको पहले इस तरह से अंदर की तरफ कपड़े को फोल्ड करना है जो हमने स्ट्रिप लगाई है। ज़िप को रखते हुए Silai लगानी है और जो दूसरा वाला पार्ट है उसका वो आप इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे फोल्ड करने के बाद में। तो मैं आपको देखिए इसे लगा के दिखाती हूँ। तो मैंने कपड़े को इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड किया है और ज़िप को हम खोल देंगे और बिल्कुल किनारे पर से आपको यहाँ पे बहुत ही सफाई से Silai लगानी है और जो स्ट्रिप जो हमने अंदर की तरफ लगाई थी उसे हम अंदर कर देंगे। अगर आपको डायरेक्ट इस तरह नहीं आता है तो आप पहले जो है जो हमने स्ट्रिप को लगाई है उसे लगाने के बाद फोल्ड करने के बाद आप एक Silai लगा दीजिए ताकि वो अच्छी तरह बैठ जाए। उसके बाद आप ज़िप लगाइए तो आपको आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पे पहले हम एक हिस्से पे Silai लगाएंगे, यहाँ पे हम जो है रुक जाएंगे। एक्स्ट्रा स्ट्रिप को हम यहाँ पे कट कर लेंगे। उसके बाद जो सेकेंड पार्ट है इसका हम पहले इस तरह ज़िप बंद करेंगे और सेकेंड पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे। तो इस पट्टी को देखिए अंदर की तरफ फोल्ड करना है। उसके बाद में हम इसे नीचे वाले हिस्से से जॉइंट करेंगे। थोड़ा सा हम हाफ इंच बाहर की तरफ निकालते हुए इसे रखेंगे। देखिए इसे बिल्कुल सीधा करना है। आप चाहें तो इसमें डायरेक्ट जो है पिन लगा के उसके बाद Silai लगा सकते हैं। तो हम नीचे वाले हिस्से से ही जॉइंट करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ इसे मैंने देखिए हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है। उसके बाद यहीं से हम जॉइंट कर देंगे, सीधी Silai लेंगे। दोबारा से हमने हाफ इंच के करीब Silai ली है। उसके बाद इसे घुमाते हुए और इस हिस्से को हम हमारा जो दूसरा वाला हिस्सा है उसके ऊपर रखते हुए Silai लगाएंगे। आपको ध्यान रखना है कि ज़िप के ऊपर Silai नहीं लगनी चाहिए। तो इसे हम बराबर भी करते जाएंगे साथ में और साथ में हम Silai भी लगाते चले जाएंगे। मैंने पहले भी वीडियो अपलोड की है कि ज़िप को किस तरह से हम कुर्ती में अटैच करते हैं, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी ज़िप जो है वो अटैच हो चुकी है। तो इसे हम यहाँ पे निकाल देते हैं। एक्स्ट्रा जो ज़िप रहेगी वो हम कट करके अलग कर देंगे। उसके बाद में जो हमने यहाँ पे गले की पट्टी कट की थी वो हम यहाँ पे लगा देंगे। अब हमें टक्स पे Silai लगानी है, तो मैंने यहाँ पे पहले से एक Silai लगा दी जो मैंने निशान लगाया था। तो इस तरह से Silai लगा के अगर आप टक्स की Silai लगाएंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ जो है ये टक्स बनता है। उसके बाद में हम जो है इसका जो है शोल्डर जॉइन करेंगे। उसके बाद में हमें इसमें स्लीव्स लगानी है। तो आगे की तरफ भी मैंने इसमें टक्स डाल दिया है। अब शोल्डर को हम पहले जॉइन करके स्लीव्स को इसमें अटैच कर देते हैं। तो स्लीव्स मैंने इसमें अटैच कर दी है। उसके बाद में आ, मैंने स्लीव्स की जो ये Silai वाला हिस्सा था पीछे की तरफ करके एक Silai लगाई। तो यहाँ पे हमारा जो आ, कुर्ती का ऊपर वाला पार्ट है वो रेडी हो चुका है और हमारा जो नीचे का घेरा है वो भी लाइनिंग लगा के रेडी है। तो अब हमें जो है इन दोनों को अटैच करना है। तो हमारा जो ये घेरा देखिए पीछे से हमने यहाँ पे लॉन्ग रखा है और ऊपर से हमने यहाँ पे शॉर्ट रखा है। तो हमें लगाने के लिए बस इस तरह से इसे पलटना है और जो ऊपर वाला हिस्सा है वो हम अंदर की तरफ कर देंगे इस तरह। उसके बाद में हम इसमें पिनअप करके इसमें गोलाई से बिल्कुल Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसे अटैच कर दिया है और बनने के बाद में ये माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है, आप देख सकते हैं। इस कुर्ती के साथ जो Net wala lahenga है गैदरिंग का, इसकी वीडियो मैंने अपलोड कर दी है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखिएगा। मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में इंशाल्लाह दे दूँगी, तो आप देख सकते हैं। मैंने ये सब फैब्रिक जो है वो एक ही दुकान से ख़रीदा था और ये इसका जो है दुपट्टा है।
और इस दुपट्टे में एक तरफ से डिज़ाइन बनी हुई है और इस दुपट्टे में हम यहाँ पे ये लटकन भी लगाने वाले हैं, मैंने मैच करके इसमें लिया था। और इसकी जो डिज़ाइन है वो हमने हमारा जो लहंगा है उसके डिज़ाइन से मैच करके लिया है। आप देख सकते हैं कटवर्क दोनों में बना हुआ है। तो माशाल्लाह मैंने आज आपको Peplum top की कटिंग और stitching बहुत ही आसान तरीके से सिखाई है और हमारा जो ये नेट वाला gathering lahenga है वो भी आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिए। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।